Hello everyone, welcome to wifistudy which is a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Current Affairs 2021 के टॉप 30 एमसीक्यूज़। देखिए 2021 की बहुत सारी वीडियोस आने वाली है Current Affairs की, जो कि 2022 में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। चाहे आप 2022 का कोई भी एग्जाम देने जाएंगे, इस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे। तो आपको ये कोई भी वीडियो मिस नहीं करना है, चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करिएगा। टेलीग्राम से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और टेलीग्राम पे दोस्तों 5000 जीके जीएस के क्वेश्चन आंसर की सीरीज चल रही है, जिसमें मैं आपको सभी वीडियोस के लिंक प्रोवाइड करा देता हूँ अनअकैडमी की फ्री क्लासेस के थ्रू। तो टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। टेलीग्राम का नेम है सौरभ मलिक ऑफिशियल, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। दोस्तों अनअकैडमी प्लस अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, किसी भी एग्जाम की आप कंप्लीट तैयारी घर पे रह के कर सकते हैं। अनअकैडमी प्लस के क्या क्या बेनिफिट्स हैं वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। अनअकैडमी प्लस पे दोस्तों आपको लाइव क्लासेस मिलती है, स्ट्रक्चर कोर्स मिलता है, पर्सनल गाइडेंस मिलती है, टेस्ट एनालिसिस मिलता है, एक्सपर्ट गाइडलाइंस मिलती है, weekly test, unlimited access, study plan, study material, ये सारी चीज़ें आपको अनअकैडमी प्लस पे मिल जाती है, जो एक एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए रिक्वायरमेंट होती है। दोस्तों एक आइकॉनिक फीचर है दोस्तों, जिसमें आपको प्रायोरिटी मिलती है डाउट सॉल्विंग में, प्रायोरिटी इन लाइव क्लासेस, ये आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। ये भी एक अपना सब्सक्रिप्शन है, ठीक है। आप इसको जब भी ज्वाइन करेंगे तो कोड अप्लाई करिएगा स्टडी टेन सभी एग्जाम्स के लिए, चाहे अनअकैडमी पर आप कोई भी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर रहे हैं, कोड याद रखिएगा स्टडी टेन। और ये कॉम्बैट होता है संडे टू संडे, अभी 26 दिसंबर को है, इसमें भी आपको यही कोड अप्लाई करना है। इस कॉम्बैट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों सफलता बैच स्टार्ट हो रहा है 22 दिसंबर से, आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं और इसमें भी आपको कोड यही अप्लाई करना है स्टडी टेन। और इसमें 24 मंथ का सब्सक्रिप्शन अगर आप ज्वाइन करते हैं तो 325 पर मंथ आपको ये पड़ता है। सबसे मतलब सस्ता यही है। आप 12 मंथ का भी ज्वाइन कर सकते हैं, 6 मंथ का भी, जो आपको बेस्ट लगे वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और फ्री टेस्ट के लिए भी दोस्तों आप एक बार ये देख लीजिए, अनअकैडमी पर SSC स्टूडेंट्स के लिए बहुत सारे फ्री टेस्ट आते हैं, ये डेट आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं आज के सेशन को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिए।
दोस्तों आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे Ellen Page global vision award 2021 से सम्मानित किया गया? तो जल्दी से आंसर बताइएगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा न्यायमूर्ति गीता मित्तल। देखिए दोस्तों 2021 में इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ वुमेन द्वारा जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय की पूर्व मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति गीता मित्तल को एलेन पेज ग्लोबल विजन पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया। वह यह पुरस्कार पाने वाली दोस्तों भारत की पहली महिला है। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इस क्वेश्चन को जरूर याद रखिएगा। मैं इस पे इंपॉर्टेंट भी मार्क कर देता हूँ।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका क्वेश्चन नंबर टू, 2021 के लिए विश्व खाद्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? और अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर आता होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना, मैं आपको हर क्वेश्चन में तीन से चार सेकंड देने वाला हूं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह थिलेटेड, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी राइट आंसर। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है भाई। अगला क्वेश्चन थर्ड है, इनमें से किसे वर्ष 2020 का प्रतिष्ठित बुकर पुरस्कार प्रदान किया गया? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा डगलस स्टुअर्ट, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। तो ये आपका होने वाला है राइट आंसर। चले, फरवरी 2021 को अठहत्तरवें गोल्डन ग्लोबल पुरस्कार वितरण समारोह में सर्वश्रेष्ठ मोशन फिल्म ड्रामा कैटेगरी का दोस्तों का पुरस्कार किस फिल्म को प्रदान किया गया? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नोमेडलैंड। और इसमें अगर बेस्ट एक्टर की बात करूं तो चैडविक बोसमैन और बेस्ट एक्ट्रेस की बात करूं तो एंड्रो डे हो जाएगा, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, क्वेश्चन आता है वर्तमान में किस खिलाड़ी को सर रिचर्ड हेडली पदक से सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित किए गए हैं दोस्तों केन विलियमसन, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, डिप्लोमेटिक मिशन ग्लोबल पीस संस्था द्वारा नेल्सन मंडे, मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 किसने जीता? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा रुमाना सिन्हा, यानी कि right answer is option D. ठीक है, रुमाना सिन्हा ने जीता है। चलिए जी, अगला क्वेश्चन आता है, डीआरडीओ ने scientist of the year award से किसे सम्मानित किया है? तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों, डीआरडीओ ने scientist of the year award के लिए किसे चुना है या किसे सम्मानित किया है, तो हेमंत कुमार इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बात आई है डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ की दोस्तों स्थापना हुई थी 1958 में, ये भी आपको जरूर याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, किसे हाल ही में 2021 के लिए कलिंग रत्न सम्मान से सम्मानित किया है? बिल्कुल दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा विश्वभूषण हरिश्चंद्रन, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए कलिंग पुरस्कार जो है दोस्तों ये विज्ञान संचार के क्षेत्र में दिया जाता है और यह विज्ञान संचार के अंतर्गत आता है। विजय जो इसमें विजेता होता है उसको दस हजार स्टर्लिंग पाउंड और यूनेस्को का एल्बर्ट आइंस्टीन रजत पदक दिया जाता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, इनमें से किस भारतीय मूल की पत्रकार ने अमेरिका का शीर्ष पत्रकारिता पुरस्कार पुलित्जर पुरस्कार 2021 जीता है? आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर होगा, बिल्कुल सही है, मे, आ, मेघा राजगोपालन, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये आपका याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन आपका आता है दोस्तों, वर्ष 2021 का एबल पुरस्कार इनमें से किसे प्रदान किया गया? तो ये इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर होगा लासे जाओ लोवासज और एवी विलर्डसन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन सी होगा राइट आंसर दोनों से। दोस्तों नेक्स्ट है, हाल ही में नाइन्टी सिक्सवा जो है आपका मध्य प्रदेश तानसेन पुरस्कार किसे मिला है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा पंडित सतीश व्यास को, तो ऑप्शन is a. चलिए अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? तो right answer is doctor Rajendra Kumar Bhandari, ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, 2021 के लिए भारत जैव विविधता पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा साजी एन एम केरल, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा A right answer. Next question है, इनमें से किसे हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2020 दिया गया? तो ये दिया गया है अनामिका को, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेमिना मिस इंडिया 2020 का खिताब इनमें से किसने जीता? तो मानसा वाराणसी इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर होगा, यानी कि ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होने वाला है। क्वेश्चन है, मिस यूनिवर्स 2020 का खिताब किसने अपने नाम किया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एंड्रिया मेजा, यानी कि बी राइट आंसर होगा। और देखिए दोस्तों, अनअकैडमी पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है अभी SSC कैटेगरी में, एक तो ढाई बजे होती है टू थर्टी पी एम पे, और एक रात के ग्यारह बजे होती है। तो अनअकैडमी लर्निंग ऐप आप सभी के मोबाइल में होगा, आप SSC कैटेगरी में जाके सौरभ मलिक नाम सर्च करके फॉलो कर लेना और ढाई बजे और रात के ग्यारह बजे दोनों क्लासेस को अटेंड करना शुरू कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए next question is, Miss Diva Miss Universe India 2021 का खिताब इनमें से किसने जीता?
तो ये जीता है दोस्तों हरनाज संधू ने, यानी कि यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन आता है माइकल एवं शीला हेल्ड पुरस्कार 2021 को गणित का प्रतिष्ठित सम्मान है, उसके विजेता कौन बने हैं? तो मेरे प्यारे दोस्तों ये बने हैं निखिल श्रीवास्तव, यानी कि राइट आंसर is D. चलिए अगला क्वेश्चन आता है, किस एथलीट को छत्तीसगढ़ राज्य सरकार द्वारा छत्तीसगढ़ वीरनी पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा दोस्तों वह आपका होने वाला है दूती चंद को, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और यह पुरस्कार दोस्तों खेल एवं विभिन्न क्षेत्र में महिलाओं के योगदान के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 2021 में प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डेविड डियोप, यानी कि B right answer. Next question है, हाल ही में किसे PETA person of the year award 2020 मिला? तो ये जॉन अब्राहम को मिला है दोस्तों। ठीक है, C is the right answer. Next है, किस देश के प्रधानमंत्री का पद्म विभूषण 2021 से सम्मानित किया गया? तो ये आ, किया गया है दोस्तों शिंजो आबे को, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को जन सेवा क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्यों के लिए पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया इनको। चले दोस्तों, चौहत्तरवां बाफ्टा पुरस्कार 2021 में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक के रूप में किसे सम्मानित किया गया? तो ये मिला है दोस्तों कलो झालो, यानी कि ये किस फिल्म के लिए मिला है इनको? नोमलैंड के लिए। ठीक है ना, ये आपको याद रखना है भाई। नेक्स्ट है 2020-21 में किसे प्रतिष्ठित व्यास सम्मान, तीसवा व्यास सम्मान है जो कि, से सम्मानित किया गया? दोस्तों ये सम्मानित किया गया शरद पांगेर को, तो राइट आंसर is सी। ठीक है, नेक्स्ट है प्रतिष्ठित महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया?
तो ये दोस्तों दिया गया है बिल्कुल आशा भोसले को, यानी कि यहाँ पे राइट आंसर बी हो जाएगा। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार महाराष्ट्र सरकार द्वारा दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है दोस्तों, ठीक है। और जो पहला महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार था ये 1996 में दिया गया था। और आशा भोसले हिंदी फिल्म की गीत गायिका है, ये आप सभी जानते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय रेंजर अवार्ड जीतने वाले एशिया के एकमात्र रेंजर कौन बने हैं? बिल्कुल दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा महेंद्र गिरी, ठीक है, राइट आंसर is Mahendra Giri. दोस्तों नेक्स्ट है, किस दिग्गज अभिनेता को इक्यावनवें दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया? फटाफट बताइए। बिल्कुल दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा रजनीकांत, ठीक है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार भारत सरकार की ओर से दिया जाने वाला एक वार्षिक पुरस्कार है और यह भारतीय सिनेमा में उनके आजीवन योगदान के लिए दिया जाता है। पहला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दोस्तों 1969 में दिया गया था, ठीक है। किसको? देविका रानी को दिया गया था, ठीक है। और Dada Saheb Phalke international Filmfare award 2021 में दोस्तों बेस्ट फिल्म जो रही है वो ताना तानाजी रही है और बेस्ट एक्टर है अक्षय कुमार और बेस्ट एक्ट्रेस रही है दीपिका पादुकोण, ये भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है। डेविड कार्ड को इनमें से कौन से नोबेल पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया दोस्तों? तो रसायन, अर्थशास्त्र, भौतिक या शांति। तो बिल्कुल सही है, जो भी ऑप्शन बी लगा रहे हैं अर्थशास्त्र में, तो right answer is option B. And the next is 2021 में छियासठवें फिल्म फेयर पुरस्कार में आ, पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए किसे नवाजा गया? तो ये नवाजा गया दोस्तों थप्पड़ मूवी को और निर्देशक थे इसके अनुभव सिंह। सर्वश्रेष्ठ फिल्म है यहाँ पे थप्पड़ और इसमें सर्वश्रेष्ठ निर्देशक है ओम राउत, ठीक है। और इसमें अभिनेता है इरफान खान और अभिनेत्री है तापसी पन्नू। ये आप ये देखिए, मैं जो चीज़ें बता रहा हूँ ना एक्स्ट्रा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आजकल ये पूछे जाने लग गए हैं एग्जाम में भाई, ठीक है। चले अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में तिरसठवां ग्रैमी पुरस्कार 2021 में एल्बम ऑफ द ईयर किसे दिया गया? तो ये दिया गया है फोकलोर यानी कि ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों ए राइट आंसर, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, हाँ चलिए ये रहा आज के सारे सम्मान, ठीक है ना। तो आप प्लीज़ से इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। ये पुरस्कार एंड सम्मान से संबंधित जितने भी क्वेश्चंस बन सकते थे 2020 के जो 21 में दिए गए हैं वो मैंने यहाँ पे बताए हैं, और 2021 में भी कुछ दिए गए हैं वो भी सारे कवर कराए हैं। प्लीज़ लाइक जरूर कर दिया करें, ठीक है ना। और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि अनअकैडमी पर आपको मिल जाता है, जहाँ पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video, मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं, ठीक है। नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा, ठीक है। बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत, ठीक है। और देखिए अनअकैडमी पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास notifications आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.